क्या हाल है दोस्तों, welcome to the channel guys. And अगर आप सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में एक अमेजिंग ऑलराउंडर LAPTOP ढूंढ रहे हो, एकदम सही वीडियो पे आए हो। मैं एक लिस्ट लेकर आया हूँ of all the amazing allrounder laptops under sixty thousand rupees. सारे ही best buying links description box में सेग्रीगेटेड तरीके से जाके चेकआउट कर सकते हो। एंड इस वाली लिस्ट में मैं आपको बताऊंगा प्रोफेशनल यूज़ के लिए, गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए ओलेड डिस्प्ले वाला LAPTOP भी बता दूंगा एंड अच्छी जीपीयू एंड सीपीयू के साथ। सो लिस्ट को जल्दी से शुरू करते हैं। सो, हमारे लिस्ट में सबसे पहला LAPTOP है Lenovo IdeaPad Slim 5। अब इसमें खास क्या है, वो है इसका CPU Ryzen 5 7530U। जिनको नहीं मालूम है मैं बता देता हूँ, ये एक छः कोर का सीपीयू है एंड भाई सेवन थाउजेंड सीरीज का सीपीयू है, मतलब काफ़ी बढ़िया है। एनर्जी एफिशिएंट भी है, पावरफुल भी है। तो एडिटिंग, छोटी मोटी छोटी मोटी गेमिंग, प्रोफेशनल यूज सब कर पाओगे इसमें। एंड सिक्सटीन जीबी की रैम मिल जाती है, इसको आप फर्दर अपग्रेड नहीं कर सकते हो, ये इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिल जाती है, इसको आप फर्दर अपग्रेड कर सकते हो। इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस मिल जाता है लाइफ टाइम के लिए, बैकलिट कीबोर्ड, फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये सारी चीज़ें इसमें उपलब्ध हैं। बाय द वे इसमें आपको एलेक्सा दीदी भी मिल जाती हैं एंड तीन महीने का गेम पास भी मिल जाता है। और अगर ग्राफिक कार्ड की बात करूं तो वेगा सेवन के ग्राफिक्स मिल जाते हैं, मतलब G T A five Valorant ये आराम से हैंडल कर लेगा। इसमें फास्ट चार्जिंग भी है एंड इसकी बैटरी बैकअप ईजिली पाँच से छः घंटे के बीच में मिल जाती है। तो भाई ये एक तगड़ा वैल्यू फॉर मनी LAPTOP है एंड इसकी प्राइस देख सकते हो काफ़ी कम है, लाइक फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के नीचे है। अगला जो LAPTOP है दोस्तों ये ओलेड डिस्प्ले के साथ आता है, ASUS Vivobook Pro 15 OLED। इसमें Ryzen 5 5600H का सीपीयू मिल जाता है। जिनको नहीं मालूम है ये H सीरीज का एक छह कोर का सीपीयू है। अमेजिंग परफॉर्मेंस मिलने वाली है इसमें आपको। G T A five Valorant handle कर लेगा। क्यों? क्योंकि आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिल जाता है इसमें, चार जीबी का ग्राफिक कार्ड है, फोर्टी फाइव वॉट की इसमें आपको टी जी पी मिल जाती है, which is not the best, but भाई एक प्रोफेशनल LAPTOP में ये कमाल की कॉन्फ़िगरेशन है। उसके बाद इसमें सिक्सटीन जीबी की रैम मिल जाती है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिल जाती है, दोनों को ही आप फर्दर अपग्रेड भी कर सकते हो। इसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड, फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये सारी चीज़ें भी मिल जाती हैं। और हाँ, ये hundred percent D C I P three colour gamut वाला LAPTOP है, ऑब्वियसली ओलेड पैनल है, तो इसमें जो कलर एक्यूरेसी है वो बेस्ट है। तो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ बेस्ट डिस्प्ले वाला LAPTOP चाहिए ना सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हो। इसको वैसे भी कंसिडर कर सकते हो यार, एडिटिंग के लिए बहुत ही बढ़िया LAPTOP है, ठीक है। Mark my words, this is one of the best laptop for creators. और अब बैटरी बैकअप के बारे में बता दूं तो फास्ट चार्जिंग है, मेटल बॉडी डिजाइन है एंड बैटरी बैकअप पाँच घंटे तक की मिल जाएगी, क्योंकि ओलेड पैनल है, पावरफुल सीपीयू, पावरफुल जीपीयू मिल रहा है, तो बहुत अच्छी बैटरी नहीं है बट खराब बैटरी भी नहीं है। और हाँ, इसमें आपको सिक्सटी हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है, नाइन्टी हर्ट्ज का नहीं है। That will save a lot of battery for sure. अब दोस्तों गेमिंग लैपटॉप्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला है Lenovo का LOQ। बहुत लोगों को ये डाउट है कि इसका जो मदरबोर्ड है वो जल जा रहा है, ख़राब हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, चिल मारो। बहुत कम यूनिट्स में वो दिक्कत आई थी। अभी अगर मैं इसकी बात करूँ, आई फाइव ट्वेल्व जेन के साथ आ रहा है twelve four five zero H X, जो कि आठ कोर का सी पी यू है एंड बहुत ही अच्छा सी पी यू है। मतलब इसमें आप गेमिंग कर सकते हो, एडिटिंग कर सकते हो, हर चीज़ कर सकते हो। बाय द वे इसमें आपको ट्वेल्व जी बी की रैम मिल जाती है and D D R five RAM है और इसको आप फर्दर अपग्रेड भी कर सकते हो। और यहाँ पे बातचीत खत्म नहीं, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की एस एस डी मिल जाती है, इसको भी वन टी बी तक आप एक्सपैंड कर सकते हो, क्वाइट गुड। बाकी एनवीडिया का GeForce R T X twenty fifty मिल जाता है, जो कि थर्टी फिफ्टी से अच्छा परफॉर्म तो नहीं करने वाला, लाजमी सी बात है, लेकिन अगर आपको एक तगड़ा सी पी यू और जी पी यू का संगम चाहिए, ये LAPTOP कमाल का है, क्योंकि इसमें एडिटिंग भी कर सकते हो, गेमिंग भी कर सकते हो। लेकिन अगर आपको डेडिकेटेड गेमिंग करनी है एकदम तोड़फोड़ वाली, एक और LAPTOP है, बता रहा हूँ, वेट कर लो, ठीक है। इसमें बाय द वे एक चीज़ मैं बता दूँ, इसमें जो डिस्प्ले मिलती है ना 15.6 इंचेस की, 144 हर्ट्ज तो है ही उसमें, लेकिन 100% एस आर जी बी के साथ आ रहा है। ये भी क्रिएटर्स लोग यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी उमदा LAPTOP है। बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो बैटरी बैकअप इसमें मेरे को थोड़ी कम लगती है, like three to four hours at max, and इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, क्योंकि अब इसमें तगड़ा C P U and G P U है, इसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा बैटरी चूसता है, that's there. And hundred forty four hertz का रिफ्रेश रेट भी है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए इसकी बैटरी बैकअप तो कम है, लेकिन आप अगर प्लग इन करके यूज़ करना चाहो, ये LAPTOP परफॉर्मेंस में आपको कोई कमी नहीं देने वाला। अगला LAPTOP है प्रोफेशनल यूज़ के लिए मोस्टली, यह है Asus का Vivobook 15। इसमें आपको I five twelve five double zero H वाला सी पी यू मिल जाता है। ये एक बारह कोर का सी पी यू है, बारह कोर का बहुत ही बढ़िया C P U, one of the best C P U है। इसमें आपको सिक्सटीन जी बी की रैम मिल जाती है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की एस एस डी मिल जाती है, दोनों को आप फर्दर एक्सपैंड कर सकते हो, तो ये वाली सुख सुविधा भी मौजूद है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस मिल जाता है लाइफ टाइम के लिए, एंड इसमें भी backlit keyboard, fingerprint scanner, fast charging, ये सब मिल जाता है। बैटरी बैकअप हालांकि इसमें भी कम है, क्योंकि एच सीरीज का बारह कोर का सी पी यू मिल रहा है, तो इसमें बैटरी बैकअप अगेन चार से पाँच घंटे की, उससे ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना। बट अगर आपको प्रोफेशनल यूज़ के लिए एक LAPTOP चाहिए जिसमें सीपीयू थोड़ा तगड़ा होना चाहिए, this is the laptop you should go with. इसमें आप हल्की फुल्की गेमिंग भी कर सकते हो, एडिटिंग भी कर सकते हो। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ तो इंटेल के अल्ट्रा ग्राफिक्स मिल जाते हैं, which is quite good for G T A five, Valorant normal settings पे, ठीक है। अगले LAPTOP की तरफ बढ़ते हैं। ये भाई डेडिकेटेड गेमिंग वालों के लिए HP Victus Gaming। इसमें Ryzen five fifty six hundred H, छः कोर का सीपीयू है, एच सीरीज का तगड़ा सीपीयू है। आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिल जाता है seventy five watt T G P के साथ, आराम से सारे गेम्स चल जाएंगे आराम से। By the way sixteen G B की D D R four RAM है, इसको आप फर्दर अपग्रेड नहीं कर सकते हो, this is the maximum capacity. Five hundred twelve G B की एस एस डी मिल जाती है इसमें, and full H D I P S anti glare panel है 15.6 इंचेस की, लेकिन हंड्रेड फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। और जो इसमें एस एस डी है इसको आप फर्दर अपग्रेड कर सकते हो। By the way backlit keyboard है इसमें, फास्ट चार्जिंग भी मिल जाती है। बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो अगेन तीन से चार घंटे एट मैक्स। गेमिंग LAPTOP है भाई, तगड़ा जीपीयू तगड़ा सीपीयू सब मिल रहा है। तो मेरी बात मानो, प्लग इन करके गेमिंग करना। एंड एक चीज़ और बता दूं, अगर आप प्लग इन करके गेमिंग नहीं करते हो तो एफ पी एस थोड़े से कम मिलेंगे इस LAPTOP में। और हाँ, Acer ALG के दो वेरिएंट्स है, ट्वेंटी फिफ्टी वाला, थर्टी फिफ्टी वाला। ट्वेंटी फिफ्टी वाला मैं बोलूँगा अवॉइड करो, पच्चीस वॉट की टीजीपी के साथ आ रहा है, इतना अच्छा नहीं है। उससे बेहतर अगर आपको थोड़े पैसे और खर्च करने हैं तो आप ये वाला ले सकते हो जो Acer A L G twelve gen आ रहा है, I five four five zero H के साथ, आठ कोर का तगड़ा C P U and R T X thirty fifty छः जी बी वाला मिल जाता है इसमें, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको अच्छा खासा टी जी पी मिल जाता है, तो गेमिंग एडिटिंग सब हैंडल कर लेगा ये परफॉर्मेंस LAPTOP. तो दोस्तों यही थी पूरी लिस्ट। आई होप आप लोगों को लिस्ट पसंद आई होगी। तो please do like, do share, do subscribe and अगर आपको कोई भी सवाल है, सुझाव है, कमेंट करके जरूर बता देना। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.